कि नास विए में हमने सिंपल हामानिक मोशन को सर्कुलर मोशन से कम तेया था और इस सर्कुलर मोशन पर मुव करते में पॉइंट के लिए का डिफिलेट रहें आज रहेल आज इसी विलॉसिती फांड़ करना शीठिया है अगर मैं यह कहूं कि वह हमारा पॉइंटी था जो ए आज रहें है जो एक हमें तो सर्कुलर पार्ज फांव यह से तर्कुलर करना इस प्रल से यह एयुशं करना थे अब देखा जो हम लोगोरे का था कि इसलिए सर्कुलर मोशन में मूव करते हैं तो थे बिफिलेटिंट की मोशन है ब्लिछिए जोडिन शी को सब्यों तो simple harmonic motion के निये मर्च है कि उसका acceleration की simple harmonic motion मर्च की condition है कि उसका acceleration हमेशा of C displacement के directly proportion होता है और हमेशा negative sign indicate ये करता है कि वो directly towards the center है यालिकि कि ज़िए हम projection के acceleration की बात करें तो भी हमेशा वो center की तरफ directed होना चाहिए और point C के acceleration की बात की चाहिए तो भी हमेशा direction towards the center ही आगा इस point O पर अगर इसे मज़ी simplifier के बनाया देए तो इस तो की situation आती है कि हमारा point C की projection का point N और ये वो main point हो जहां से हमारा point C move करना साथ चाहिए यानिके region ये S displacement displacement indicate पर ता और जो S नो जिसे हम लोग ने radius माना था अब देखा जाता हमने कहा था कि ये चीशर हो सकती है और यहांपर जो एंगर खीटा ओ रहा है यहां पर भी बन रहा है और इस चीष को हम लग बेस स्टे है तो यह चीष हमारी पर पाउंड बेशिंग है और सिस्को हम लग है अब डूरुशी पर बेस में शलिफ कहते हैं उसे हम लोग AT cos कीटा कह सकते हैं यह cos कीटा क्योंकि यह baseline के साथ यहां पर भी एक angle ठीका को रहा है और यह वाली line जो है वो 90 degree के angle पर और 90 degree के साथ वो angle होता है 90 degree के angle मतलब 90 degree का यह इसके साथ लाइं होती है उसे AP sign कीटा कहते है अगर यहां पर मैं यह लिखों कि activation जो है इस circulating point P के प्रोजेक्शन के लिए वो AT इसका y component में ने जैसे कि मैंने velocity के लिए वाव vertical component लिया था तो यहां पर हमारा पास AP vertical component sign कीटा है तो हमारा जो A हो वो AT sign कीटा के equal आजाता है अगर आप यह देखा जाएं कि AP point P का acceleration है और circle में मुख करते हैं किसी भी point का acceleration होता है उस acceleration को हम centripetal acceleration के बराबर ले सकते हैं यानि कि यह जो point है यह circle में मुख कर रहा है तो इसका कोई ना कोई acceleration होता और वह acceleration centripetal acceleration के बराबर है क्योंकि एक circle में पास रूपेट कर रहे है और centripetal acceleration है वो V square by R को लेता है और यह जो V हैंजी V हमाई तेंजन्चली velocity के इंडिकेड करता है और तेंजन्चली velocity हमेश्चा R into मेदा से बराबर है अगर इस चीशको इस expression मेर बूट कर दिया जाया है तो हमारे पार फो AP का expression आता है तो AP का कि AP का हम लोगे ने centripetal acceleration की इक्वल माना है तो यहां पर R सो है R सो कि हम लोगे ने का था कि center को किसी भी एक point सो मिलाने वाई line है जिसे हम लोगे ने x node कहा था तो यहां पर x node into omega divided by R यहां पर आने से यह x node आएगा लेकिन x node omega का square आए यह उसकी velocity का यहां पर square था इसको अगर मज़ी simplify किया जाए तो हमारे तो AP है वो x node का square into omega सा square divided by x node आजाता है और यह x node इसकी एक पावर से cancel हो जाता है तो हमारा तो AP है वो बराबर आजाता है x node into omega के square के अब अगर इस expression को इस value A में sequence A में push कर दिया जाए तो जो final expression आता है acceleration A के लिए जो projection का acceleration है वो आता है AP की values में push करने से x node omega square into sign theta अब sign theta की value हम लेकरे last video में भी बताया था कि sign theta हमेंशा perpendicular over heart vertinus होती है और अगर sign theta यह है तो हमारा तो पर पेंदुकिलर है वो displacement of projection का x और heart vertinus हमारा radius of the circle है x node इस value को अगर मैं इस expression में तो हमारा acceleration है वो बराबर आजाता है x node omega square into x divided by x node इस तरीके से यह हमारा नोड है इस x node को cancel out कर जाता है और जो acceleration है वो बराबर आजाता है समय अगर बने को कि किए है किसके धिसको अगर इंडिकेस कर लेकर कैसा क्साल ही एक ठीक करें किस्ट कर दिशेंडगा है कि अगरा इंडिकेस से और मिनस ओमेजा स्केरें पर चाहरा है यह उसके इस पीजिये में आप देख सकते हैं और इसके प्रोजेक्षिन हें थी यह जो बार पॉइन प्र आता है वह बर अपनी पॉइंट की आफ़ा की और इसकी ऑरो की आइरेक्षेन है इंडिकेट करती है कि एसके कार फिर्ट है और simple harmonic motion में भी आपने देखा होगा कि हमें साथ जो acceleration है वो towards the center की तरफ में indicate होता है जो इस हो करते है कि circle में move करते हुए point से projection की जो motion है वो भी simple harmonic motion से यह काफी हत्त प्रिलेचिद है जिसकी विरा से हम लोगों को यहां पर minus sign indicate करना पड़ा है और यह प्रूव करना पड़ा है कि जो acceleration है वो is equal to minus omega square x k equal है और अगर इस चीज़ को हम लोगों कॉंसेंट मानने तो हमारे जो acceleration है वो directly proportion आ जाता है हमारे displacement के हो जिस प्रोजेक्शन ने cover किया होता है during the motion of bad point और circular path इस तरीके सी circular path और move करके ही किसी भी point की projection के लिए जो simple harmonic motion को उबेग करे उसके लिए acceleration का हम लोग जो है formula निकार सकते है तो निकार सकते है वो acceleration भी directly proportion है उसकी displacement है और उसकी values है वो omega square x के equality है रशबаже मेंदय का हाँ णक्लिए करे दो सकते है तो सरय हbius जो सर फिल्दक्ला है झ erosion जो सकते है जो सकते हाई उ musimy